नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। shiksha seva chayan ayog को जल्द मिलेगा मुखिया। एक गाना याद आ रहा है, पधारो हमारे देश। कब आप हमारे देश पधारेंगे, कब विभाग में आप आएंगे, कब एक अध्यक्ष मिलेगा जो कि परमानेंट होगा, किराए का नहीं होगा। पहले खबर पढ़ते हैं फिर बात करेंगे। तो उत्तर प्रदेश shiksha seva chayan ayog के अध्यक्ष पद पर नियुक्ति के लिए आवेदकों का <clears throat> 25 अगस्त को साक्षात्कार होगा। अध्यक्ष की नियुक्ति ना हो पाने से शिक्षकों की चयन प्रक्रिया शुरू नहीं हो पा रही है। इस आयोग का गठन बेसिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा, उच्च व तकनीकी शिक्षा के शिक्षकों के चयन के लिए किया गया है। मुख्य सचिव का की अध्यक्षता में गठित चयन कमेटी की संस्तुति पर मुख्यमंत्री द्वारा अध्यक्ष की नियुक्ति की जाएगी। अध्यक्ष के लिए लगभग साठ आवेदन आए हैं। मुख्य सचिव मनोज कुमार सिंह के लोक भवन स्थित कार्यालय में रविवार को साक्षात्कार होगा। इसमें अपर मुख्य सचिव माध्यमिक शिक्षा दीपक कुमार, प्रमुख सचिव उच्च शिक्षा एम पी अग्रवाल और प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा एम के एस सुंदरम रहेंगे। अध्यक्ष के लिए 25 को साक्षात्कार होगा और इसके बाद शिक्षकों के चयन में आएगी तेजी। तो देखिए, बहुत ज़रूरी है shiksha seva chayan ayog के अध्यक्ष का होना। मान के चलिए 25 को अगर उसका साक्षात्कार हो रहा है तो एक दो दिन में उसका रिजल्ट मान लीजिए इस महीने के एंड तक आपको ये जानकारी लग जाएगी कि आपके shiksha seva chayan ayog का अध्यक्ष कौन होने वाला है। लेकिन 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 क्या ऐसा तो है नहीं कि तुरंत अध्यक्ष जो चुनते ही अगले महीने कोई भर्ती आ जाएगी? तो बिल्कुल भी नहीं, अभी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। मान के चलिए सबसे पहले जब अध्यक्ष चुना जाएगा वो ज्वाइन करेगा, ज्वाइन होने के बाद मीटिंगों का दौर चलेगा, ढेर सारी मीटिंग चलेंगी। देखिए, एक आयोग है, उस आयोग में कई सारे वर्ग बटे होंगे। कोई विधिक देखेगा तो कोई न्यायालय देखेगा, तो कोई नोटिफिकेशन बनाने को देखेगा, तो कोई पदों की जो संख्या होती है उसको कितना है उसको जो संग्रह करने की उसके लिए एक अलग से आई वो बनेगा, सेक्शन बनता है। तो उन सब की मीटिंग होगी। फिर उन सब की मीटिंग में हर बार एक मीटिंग में काम नहीं होगा, ये भी आप जानते हैं। एक मीटिंग होती है सबसे पहले कि क्या करना है, कैसे करना है। अगली मीटिंग होती है कि फिर वो डाटा जो भी होता है वो जुटा के लाते हैं। उसके बाद थर्ड मीटिंग होती है जिसमें होता है कि हाँ भाई हमको ये करना है। तो मान के चलिए मोटी मोटी तीन मीटिंग करीब करीब हो जाती हैं। अब इतने विभाग के अंतर्गत इतने सारे जो वर्ग बांटे जाएंगे, जो सेक्शन बांटे जाएंगे, उनकी मीटिंग होगी, उनमें आ, कोई प्रस्ताव पारित होगा। नियमावली कितनी बनी है इसकी जानकारी अभी किसी को नहीं है, क्योंकि जब तक, हालांकि सुनने में पहले आया था कि नियमावली बन रही है, पर अभी नियमावली बनी नहीं है। तो ये भी देखने वाली बात होगी कि नियमावली क्या बन चुकी है। ये सभी बिंदु अभी ऐसे हैं जिन पर पर्दा डला हुआ है। पर्दा ऐसा डला है कि आधा दिख रहा है और आधा ढका हुआ है। तो अभी इसकी स्थिति क्लियर नहीं, लेकिन मान के चलिए कि इस अंत तक, अंत महीने के अंत तक आपको ये जानकारी जरूर मिल जाएगी कि कौन अध्यक्ष बनने वाले हैं। फिर बैठकों का दौर और अगर सरकार थोड़ा सा तेज़ काम करना चाहेगी तो या मान के चलिए महीने दो महीने बाद आपको एक भर्ती देखने के लिए मिलने वाली है। लेकिन यहाँ पर भी फुल स्टॉप लगा लीजिए। क्यों? क्योंकि असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती और टीजीटी पीजीटी भर्ती का फॉर्म ऑलरेडी भरा हुआ है। तो उम्मीद ऐसी है कि सबसे पहले जो ये दोनों भर्तियों का फॉर्म भरा हुआ है, केवल एडमिट कार्ड देके पेपर कराना है, इसको पहले क्लियर कराया जाएगा, ऐसी उम्मीद जताई जा रही है। उसके बाद ही शायद कोई बिल्कुल फ्रेश भर्ती देखने के लिए मिलेगी। तो अभी इंतज़ार का समय है, मान के चलिए अभी अगर हम बहुत कम समय भी ढूंढें तो शायद तीन चार महीने अभी कोई और भर्ती के लिए है, क्योंकि सबसे ज़्यादा बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं प्राथमिक shikshak bharti का, उसमें अभी समय है ये मान के चलिए, क्योंकि इन सब चीज़ों को होते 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 तीन चार महीने लग जाएंगे। और कटिंग में एक चीज़ और आपने पढ़ी होगी, मुख्यमंत्री ने कहा था कि एक बार में एक काम करें, मतलब एक बार में एक परीक्षा कराएं, चार चीज़ों को लेके चलेंगे तो क्या हो जाती है, खिचड़ी, और खिचड़ी खाना किसी को पसंद नहीं है। अब देखते हैं क्या होगा, कैसे होगा, कब होगा, उन सभी की जानकारी आपको चैनल से मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, मित्रों तक शेयर करिए, और वीडियो को पढ़ने के बाद, देखने के बाद अगर कोई विचार आया करे तो कमेंट ज़रूर किया करिए। लास्ट तक आपने वीडियो देखी उसके बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।